विप्रवेश धारण करो आप जाओ तैं जाए अन्तमे परिणाम यह हुआ कि भगवान श्री राम और सुगरीव जी की मित्रता हो गई तो इसी लिए हमको हमेशा अपने गुरुदेव की बात अवश्य माननी चाहिए क्योंकि गुरुदेव वे हैं जिनके पास ग्यान और वईराग्य के नीत्र है तो हम चर्चा कर रहे हैं आगे चले बहुरी रगुराया रिश्य मूँक परवत निराया भगवान श्री राम आगे बड़े रिश्य मूँक परवत निराया वहाँ पर श्री सुग्रीव जी रहते हैं इन्होंने देखा दो राजुकुमार आ रहे हैं हनुमान जी से कहा आप जाओ और देखो कहीं ने बाली ने तो नहीं भेजा और यदि आप कुछ भी संदेह लगे कि वाली ने भेजा है हम को इशारा कर देना हम भाग जाएंगे हनुमान जी विप्र रूप धरी कपी तह गयाओ ब्राम्हन का वेश बनाया और गये तो सिर जुग गया जुगाना नहीं बड़ा माथना आई पूंचत असभायाओ छत्री अवेश ये एक बड़ी प्यारी बात है मोहन और मोहन मस्तों के दिल का मिलता कुछ राज नहीं भीतर ही बातें होती हैं बाहर आती आवाज नहीं हनुमान जी ने देखा भगवान है सर जुकाया है और कहा कोतम शामल गौर कहा कि आप कौन है छत्री रूप फिरह बलबीरा आप छत्री वेश में कौन है मानो श्री राम जी ने कहा मन ही मन के हनुमान जी वाह वेश बड़ा अच्छा बनाया है एकदम ब्राम्भन लग रहे हो लेकिन सही बात बताए आप ब्राम्भन हो नहीं बने बनाये हो तो हनुमान जी ने कहा आपको कैसे पता लगा कि मैं ब्राम्भन नहीं हूँ भगवान ने कहा कि जब आप आए तो आपने सर जुकाया मात नाई पूंचतास भया हो अच्छा छत्रिय भी कह रहे हो छत्रिय रूप फिरह बलबीरा और सर भी जुका रहे हो तो ब्राम्भन कैसा जिसका सिर्क शत्रिय के आगे जुक जाए तो आपका सर जुक गया इससे हम पहचान गए कि आप बने हुए हो हो नहीं अहनुमान जी ने का प्रभू अगर ऐसी बात है तो हम भी पहचान गए कि हम ब्राम्भन नहीं तो आप शत्रिय नहीं भगवान ने का आपने कैसे जाना कि मैं ख्षत्रिय नहीं हूं का कि हनुमान जी हनुमान जी ने का प्रभू मैंने जान लिया कैसे का आपने कैसे जाना कि मैं ब्राम्भन नहीं हूं का वो ब्राम्भन कैसा जिसका ख्षत्रिय के आगे सिर जुक जाए ब्राम्हन का तो हाथ उठना चाहिए आशिरवाद देने के लिए तो हमने पहचान लिया तो हनुमान जी ने का प्रभू हमने भी ऐसे पहचान लिया कि वो ख्षत्रिय के ऐसा जिसका सिर ब्राम्हन के आगे न जुके तो आपका सर भी तो नहीं जुका इसी दिए हम भी समझ गए कि जैसे हम ब्राम्हन वैसे आप ख्षत्रिय अच्छा प्रभू एक बात बताओ अपना परिचाए दो कौन हो भगवान ने कहा हनुमान जी आपको हम कैसे लगते है हनुमान जी ने कहा जग कारण तारण भाव भंजन धर्नी भार की तुम अखिल भूआन पती लीन मनुज अवतार आप जग कारण है जगत के कारण है भववंधन से मुक्त कराने आये है पृत्वी का भार भंजन कराने आये है मुझे तु लगता है आपकिल ब्रम्हांड के स्वामी है